प्रीदर्शको नमस्कार और वैसे आज का जो हमारा विशह है वो है बाइबल आधारित, दया, तरस और करुणा ब्रदर सबसे पहला सवाल तो आपसे यही हम पूछना चाहेंगे कि बाइबल आधारित, दया, करुणा या तरस जब हम इस तरह की बाचीत करते हैं तो असल में इसका मतलब होता क्या है धन्यवाद जॉन आपने एक बार फिर से बहुती अद्भूत विशह को ले करके आया है जो हर एक मनुश्य के जीवन से बहुत करीबी तालुकात रखता है और बाइबल भी इस विशह में बहुत कुछ बाते हमको सिखाती है क्योंकि बाइबल इस बात को बताती है कि जो तरस या दया है यह एक सकारात्मक नैतिक गुण है जो हर एक मनुश्य में होना चाहिए परन तो जब हम बाइबल में आते हैं और बाइबल से बातें करते हैं तो बाइबल के अंदर जो बाइबल का परमेश्वर है ये बाइबल का परमेश्वर भी इस बात को लिखा गया है कि बाइबल का परमेश्वर भी दया से भरा हुआ परमेश्वर है यदि आप नहेमिया 9 का 19 पढ़े भजन 59 का 1, 119 भजन का 156 वहाँ पर लिखा हुआ है कि उसकी करुणा महान है यदि आप यशिये 54 का 7 पढ़ते हैं वहाँ बाइबल बताती है कि उसकी करुणा बहुत गहरी है यदि आप पढ़ते हैं विलाबगी, तीसरा अध्याय, बाइस्वा वचन तो वहाँ पर लिखा हुआ है कि उसकी करुणा कभी टलती नहीं है तो आप पूरे तरीके से इस बात को देखते हैं जॉन कि ये जो विशय है ये बताता है कि हमारा जो परमेश्वर बाइबल में है वो एक अदभुत दया या करुणा रखने वाला परमेश्वर है परंतो यहाँ पर एक बात मैं जोड़ना चाहूँगा कि पुराने नियम में ऐसा समझा जाता था कि जो बाइबल का परमेश्वर है वो बहुत क्रोधी गुस्से से भरा हुआ दंड देने वाला बदला लेने वाला परमेश्वर है परंतो इसके विपरीत आप देखते हैं कि बाइबल की पुरानी नियम ही है जो हमको इस बात को बताती है कि परमेश्वर अद्भूत है और वो दया से भरा हुआ परमेश्वर है परंतु जब आप नैनियम में आते हैं तो नैनियम भी इस बात को बताता है कि ये परमेश्वर जो है वो दया का पिता है यदि आप आपकी बाइबल में पढ़ेंगे दूसरा कुरंथियों उसका पहला अध्या है और उसका तीसरा वचन यहाँ पर इस बात को पॉलूस लिखता है अपनी पत्रियों में यहाँ परमेश्वर जो परमेश्वर जो पुराने नियम में दया से भरा हुआ था उसकी दया यहाँ पर आकर के और विशाल रूप ले लेती है और बाइबल बताती है कि वो परमेश्वर दया का पिता है और इस बात को हम देखते हैं जब हम उड़ाव पुत्र की द्रिस्टांत को देखते हैं लुकराचिस्व समचार पंदरा अध्याय बीस्वावचन तो वहाँ पर उस परमेश्वर के प्रेम को या पिता के प्रेम को प्रगट करता है कि कैसे उस पिता ने अपने पुत्र के ऊपर अपनी करूना को उंडेला और वो इस बात को प्रगट करता है कि वो परमेश्वर जो पुराने नियम में दया से भरा हुआ था वो नए नियम में और ज़्यादा दया को अपनी प्रगट करता है अपने बच्चों के ऊपर बिल्कुल सही आपने लेकिन एक बात मैं आपसे और पूछना चाहता हूँ अब तक जो बात्चीत हो रही है वो परमेश्वर पिता के उपर हो रही है और हम इस बात को समझ रहे हैं कि पिता परमेश्वर जहेँ वो दया से भरा हुआ है वो करोना से भरा हुआ है लेकिन अगर हम प्रभुईश्य मसी की बातचीत करें तो बाइवल के अधार पर हम ये कैसे कह सकते हैं और आप कैसे बता सकते हैं कि हाँ प्रभुईश्य मसी भी उतनी ही दया से भरा हुआ है उतनी ही करोना से भरा हुआ है देखिए जॉन यदि आप नाइनियम में देखते हैं प्रभुईश्य मसी सबसे पहली बात हम ये देखें कि प्रभुईश्य मसी और परमेश्वर कोई अलग नहीं है यदि हम त्रियक्ता की बात करते हैं तो ये प्रभुईश्य मसी उस त्रियक्ता का एक मनुष्य है एक पर तो प्रभू इशु मसी परमेश्वर का जैसे बाइबल कहती है, वह अद्रिश परमेश्वर का परती रूप था, तो वो प्रभू इशु मसी जब नाइनियम में हमारे बीच में आया, तो उसने परमेश्वर के गुणों को, उसके चरत्र को शारिरिक रूप से प्रगट किया यदि आप मतिरेचिचु समचार नववा अध्याय 36 वजन को पढ़ते हैं, उसके 14 अध्याय के 14 वजन को पढ़ते हैं, यदि आप मर्कुश छटवे अध्याय के 34 वजन को पढ़ते हैं, वहाँ पर इस पस्ट रूप से बाइबल में लिखा हुआ है, कि जब प्रभु ईश्य मसी ने उस भीड को देखा, तो वो तरस खाया, तरस से भर गया, और उसके तरस का कारण जो था, कि उसने देखा कि मनुष्य जो है, वो भटकी होई भेडों के समान है, जैसे जिनका कोई चरवाहा ना हूँ, तो जब प्रभु ईश्य मसी मनुष्य को उस दशा में देखता है, तो वो अपनी करूना को रोक नहीं पाता, क्योंकि वो हमसे प्रेम करता है, और वो प्रभु ईश्य मसी है, जिसको कि हम यहाँ पर अपनी दया को, अपनी करूना को, परमेश्वर की दया और करूना को मनुष्यों के लिए बहाते हुए देखते हैं, तो यदि हम इस बा तो बाइबल इस बात को भी बताती है, वो पवित्रात्मा जो है हमारा सहायक है, हमारे लिए एडोकेट है, वो हमारे तरफ से परमेश्वर से गुजारिश करता है, विंती करता है, तो यदि हम परमेश्वर के तीनों रूप को देखते हैं, पिता, पुत्र और पवित्रात्म इन तीनों रूपों में इन तीनों मनुश्यों में परमेश्वर, पिता, पुत्र और पुईतरात्मा अपनी दया को मनुश्यों के लिए प्रगट करता है तो ये वो परमेश्वर है जो तीनों रूप में अपनी दया को मनुश्यों के लिए देता है अनुराग बदर आपने त्रियकतव ईश्वर पर बात साफ कर दी कि परमेश्वर पहले भी था, उस समय करोणा थी, दाया थी नयनियम के काल में जब आते हैं, जहाँ पर प्रभी उश्व मसी है, वहाँ पर भी दाया है, करोणा है लेकिन एक बार फिर अगर हम दाया, तरस और करोणा पर देखते हैं, तो इस विशह में बाइबल एक्जाक्ली हमसे क्या कहती है जौन आपने बहुत सही रूप से इस बात को समझा, और बाइबल हमको विस्तार से बताती है कि वाकई में जो परमेश्वर है, बाइबल का, वो दाया से भरा हुआ परमेश्वर है नाकेवल परमेश्वर परंतु प्रभुषु मसी और साथी साथ पोईतरात्मा तो जो परमेश्वर की त्रियेक्ता है, वो दाया से भरी हुई त्रियेक्ता है परंतो हम साथ ही साथ जैसे आपने पूछा यदि हम बाइबल को देखते हैं तो बाइबल के अंदर ऐसे बहुत से उधारन हमको देखने को मिलते हैं जहां पर हम परमेश्वर की उस दया को लोगों के जीवन में पढ़ते हुए देखते हैं यदि आप बिलकुल पहली पुस्तक उतपती में चले जाते हैं तो वहां पर हमको देखने को मिलता है कैन और हाबिल के जीवन को आप जानते हैं कि किस प्रकार से कैन और हाबिल के बीच में मन मोटाव हुआ और कैन ने हाबिल को कतल कर दिया तो उसकी हत्या करने के बाद आप जानते हैं कि कैसे परमेश्वर ने उसको दंडित किया कैन को और वहाँ पर जब यदि आप 14 वचन को पढ़ते हैं तो वहाँ पर कैन जो की पाप किया था जिसने एक बुराई किया था वो परमेश्वर के सामने पुकारता है और उससे बिंती करता है और वो कहता है कि कोई भी मुझे पकड़ेगा तो वो मुझे मार डालेगा और तब परमेश्वर ने उसके लिए एक चिन्न ठराया कि कोई तुझ पर अब प्रहार ना करने पाए तो वहाँ पर जब परमेश्वर को वो पुकारता है उससे बिंती करता है तो वो उस बिंती को सुन करके उस पर अपनी दया को प्रगट करता है दूसरा उधारन हमको अबराहम के जीवन का देखने को मिलता है जब अबराहम अपने भतीजे लूत को ले करके परमेश्वर के सामने जाता है और परमेश्वर इस बात को कहता है कि देख मैं अतिशीग्र जो है वो सदोम और अमूरा को नाश करने जा रहा हूँ परन्तु वहाँ पर हम देखते हैं कि अबराहम परमेश्वर के साथ जा करके वारतालाप करता है उससे बार-बार वो गुजारिश करता है उससे बिंती करता है कि प्रभु कि यदि वहाँ पचास लोग होंगे तो भी क्या तू उसे नाश कर देगा प्रभु कहता है कि यदि 55 होंगे तो भी मैं उसे छोड़ दूँगा वो कहता है कि यदि 45 होंगे फिर वो 40 होंगे और यहां तक कि अबरहाम जो है वो 10 की गिंती तक जाता है जौन यहां पर दुख की बात यह है कि जिस इस्थान को परमेश्वर नाश करने जा रहा था वहां पे 10 लोग भी धर्मी नहीं मिले यह धर्मी वैक्ती को परमेश्वर खोजता है और वो चाहता है कि हर एक मनुश्य पर मैं अपनी दया को प्रगट करूँ एक धोखा देने वाला मनुश्य था उसने ना केवल अपने भाई को धोखा दिया परंतु उसने अपने पिता को धोखा दिया और उसकी मा के जो एडवाईस के साथ वो अपने घर से भाग रहा था और हम उस कहानी को अच्छे से जानते हैं कि जब वो भाग रहा था तो वो बेतेल में पहुँचता है और बेतेल में पहुँच करके वो एक रात वहाँ पर एक जगा पर बिताता है और वहाँ पर परमेश्वर उसको एक दर्शन देता है और उस दर्शन के बाद हम देखते हैं कि परमेश्वर उसके वादा करता है कि म याकूब के जीवन में बनी रहती है जॉन यहाँ पर हम इस बात को फिर देखते हैं कि जब वही याकूब अपने ससुर के घर से लोटता है तब हम पनियेल में देखते हैं कि परमेश्वर फिर उस से मिलता है और परमेश्वर वहाँ पर आ करके अपनी दया को याकूब के जीवन में प्रगट करता है याकूब की एक इच्छा थी कि अपने जीवन के अंतिम समय में वो अपने छोटे बेटे यूसुफ के साथ कुछ समय वैतित करे और यहाँ पर हमको इस बात को देखने को मिलता है कि परमेश्वर अपनी दया को उस पर बनाए रखता है और उसके बाद वो अपने छोटे बेटे यूसुफ के साथ उसके बच्चों के साथ अपने पोतों के साथ वो मिश्र में समय वैतित कर पाता है तो इन पूरे बातों के अंदर हम इस बात को समझ पाते हैं कि जो बाइबल के अंदर परमेश्वर है वो दया से भरा हुआ परमेश्वर है और निरंतर बाइबल जो है वो परमेश्वर को एक दया से भरा हुआ करुणा से भरा हुआ परमेश्वर के रूप में प्रगट करती है यदि आप भजन सहीता उसके 145 और 8 वे वचन को पढ़ते हैं तो वहाँ पर यही बात हमको देखने को मिलती है कृपी आप अपने बाइबल से पढ़िए यहां लिखा है यहुआ अनुग्रेकारी और दयालू विलम से क्रोध करने वाला और अती करोणा में है तो यह दोनों पद हमको इस बात को बताते हैं कि वो परमेश्वर जो की क्रोध करने वाला है वो भले विलम से क्रोध करता है लेकिन वो दया से भरा हुआ परमेश्वर है एक ऐसा परमेश्वर जो हमारे जीवन में दया करना चाहता है एक और मुख्य बात हमको यहां पर जानने को मिलती है जॉन यदि आप बाइबल के अंदर देखते हैं तो बाइबल सबसे ज़्यादा यदि परमेश्वर के चरित्र को बताती है तो परमेश्वर को एक पवित्र परमेश्वर के रूप में प्रगट करती है लेकिन यदि सबसे ज़्यादा यदि पवित्र परमेश्वर को प्रगट करती है तो दूसरे नंबर पर परमेश्वर को एक दयालू परमेश्वर की रूप में प्रगट करती है एक ऐसा परमेश्वर जो दया से भरा हुआ है तो हम ये कह सकते हैं कि जितना महत्वपूर्ण प चरित्र क्या है कि परमेश्वर दया से भरा वो परमेश्वर है। यदि आप एक राजा के बारे में पढ़ते हैं जो कि दूसरा राजा और हमारे को दूसरा इतिहास दोनों जखाये मिलता है तैतिस अध्याई के अंदर पहले से दस्वे बचन को आप देखेंगे तो वहाँ पर राजा मनेश्वर था जो कि यहुदा का राजा था और उस साल देवताओं के लिए अशेरा के लिए मंदिर बनवाएं यहां तक कि उसने परमेश्वर के पवित्र इस्थान में उनकी मूर्तियों को इस्थापित किया इतना घ्रिनित काम किया और जब आगे पढ़ते चले जाएंगे तो आपको पता चलता है कि दस्वे बचन तक आप उस ग्यारवे वचन को पढ़ेंगे तो वहां पर आपको यह देखने को मिलता है प्लीज पढ़िएगा पिशले में पहुँचा कर उसका राज लोटा दिया तब मनश्य को निश्य हो गया कि यहोवा ही परमेश्वर है और यहां पर हम देखते हैं कि एक राजा जिसने धेटाई किया गलत काम किया तब परमेश्वर ने उसे दंड दिया और उसके बाद उसको बंधवाई में भेज दिया अशूर की और फिर जब वो repent करता है वो परमेश्वर की और फिरता है उससे पशिताब करता है उसको बुलाता है उसको परमेश्वर से बिंती करता है तो परमेश्वर उसे शमा करता है और पुना उसको वो राज्य परमेश्वर देता है तो ये परमेश्वर है जो कि हमारे उपर निरंत कर दया करना चाहता है, और परमेश्वर क्योंकि दयालू है वो दया किये बिना रह नहीं सकता। लेकिन आवशक्ता है कि हम उस दया को प्रांप्त करने के लिए परमेश्वर को ऑसर दें। विए सोच रहे हो या फिर ऐसा सवाल उनके दिल में भी ओठ रहे हों कि मान लीजे परमेशर की दया हमें मिल जाती है और परमेशर हमें माफ भी कर देता है लेकिन माफ करने के बाद क्या वो हमारे पुराने पापों को स्मरण रखकर क्या अपने दिल में कड़वाट भरे रखता है क्योंकि कई बार जब हम लोगों को देखते हैं से बातें करते हैं तो वो कहते हैं कि हम ने उस इंसान को माफ कर दिया लेकिन फिर भी उसके अपरादों को और जो काम उनके खेलाफ किये गए हैं वो उन बातों को अपनी जिंदगी के आखरी वक्त तक खयाद रखते हैं तो इस विशह में Bíblon हम से वो कहता है कि मैं उसे फिर से इसमरण कभी ना करूँगा और वही जो हम लोग भजन साहिता 103 पढ़ रहे थे उसको एदिया आप 9, 10, 11 को पढ़ते हैं वहाँ पर वो कहता है कि मैं तुम्हारे पापों को जिने मैंने शमा कर दिया है उसे इतना दूर कर दूँगा जैसे उत्तर से दक्षिन और जितना पूरफ से पश्चिम है जितना जमीन से आकाश उपर है उतना तो ये वो परमेश्वर है जो कि नाकेवल हमारे पापों को शमा करता परंतु उसे कहता है कि मैं फिर से इसमरण कभी ना करूँगा उसने मेरे साथ किया हमको आज परमेश्वर की उस दया को शमरण करके इस बात को अपने जीवन में लाने के वशक्ता है कि यदि मैंने अपने भाई को शमा कर दिया है तो मैं उसकी गलतियों को फिर शमरण ना रखूँ यदि परमेश्वर हमारी गलतियों को इसमरण नहीं करेगा तो आवशकता है कि हम भी उसको इसमरण ना करें और ये वो अद्भुत बात है जो परमेश्वर हमको आज सिखाना चाहता है कि जैसे उसकी दया हमारे उपर है तो हमारे को भी वो दया लोगों के जीवन में करनी है और उसे कभी स्मरण नहीं करना आप देखते हैं कि जब प्रभू इशुमसी ने एक उधारन बताया जो कि एक उडाव पुत्र का था एक उडाव पुत्र था जिसने अपने पिता के घर से सब कुछ लेकर चला गया और जब वो लोटने के लिए समय आता है जब वो तूट जाता है जब उसका सब कुछ बिखर जाता है जब उसके पास कुछ नहीं रहता वो सोचता है कि मेरे पिता के घर में तो इससे अच्छा नौकरों का स्थान है बैतर होगा कि मैं अपने पिता से कहूं कि मुझे नौकर के स्थान पे रख ले और जब वो घर आता है इसके पहले कि वो बेटा उसके घर पहुंसता उसका पिता उसकी इंतिजार करता रहता है क्यों? क्योंकि उसके जाने के समय से उसने उसे शमा कर दिया था वो चाहता था कि वो वापिस आ जाए वो मेरे पास लौट किया है क्योंकि ये है परमेश्वर का प्रेम जो मनुश्यों के लिए पिता के स्वरूप है और परमेश्वर हम से यही चाहता है कि हम उसके तरफ लोड जाए आज बहुत सारे हमारे ऐसे दर्शक हैं ऐसे बहुत से लोग हैं जिनका जीवन जो है परमेश्वर से दूर चला गया है जो अपने आदतों के कारण अपने विभिन प्रकार के वहवार के कारण कई बार हत्या के कारण कई बार चोरी के कारण कई बार अपने परिवार को धोका देने के कारण ऐसे बहुत से काम करके उनको लगता है कि वो परमेश्वर से दूर हो गया है आज उनके पास ऐसा लगता है कि हमारे पास कोई तरीका नहीं है कि हम वापिस बचा जा सकते हैं शायद समाज उन्हें माफ ना करे, शायद हमारे देश का कानून उन्हें माफ ना करे शायद हमारा कोई परिवार का वैक्ति उन्हें माफ ना करे लेकिन परमेश्वर ये कहता है कि यदि तुम आज लोटके आते हो चाहे वो कोई भी वेक्टी क्यों ना हो किसी धर्म का क्यों ना हो किसी भी जाती का क्यों ना हो किसी भी जुबान का बोलने वाला क्यों ना हो यदि आज वो इस कारिकरम को देख रहा है इस कारिक्रम को सुन रहा है और यदि इस कारिक्रम के द्वारा से वो इस बात को समझता है कि वो इस योग नहीं है कि मनुश्य उसे ग्रहन करें उसको यदि लगता है कि आज की समाज मुझे ग्रहन नहीं करेगा इस देश का कानून मुझे ग्रहन नहीं करेगा परन्तु आज उसके लिए एक रास्ता है आज उसके लिए एक आउसर है कि वो आज उस परमेश्वर के पास लोट सकता है जो बाइबल का परमेश्वर है जो प्रभुईश्यू मसी है जो पवित्र आत्मा है और वो पवित्र आत्मा आज उनको बुलाता है उनको आउसर देता कि हम उसके पास आएं, वो हमें शमा करना चाहता है, वो हमें पुरा से अपने घर में, अपने जीवन में, उस अनंत जीवन को देना चाहता है, ये है परमेश्वर की दया, जो आज वो मनुश्यों के उपर प्रगट करता है, फिर चाहे किसी विधर्म के क्यों ना हो, यदि हम को ऐसा लगता है कि हम तूटे हुए हैं हम परमेश्वर से दूर हैं अपनों से दूर हम हो गए हैं वो कहता है मैं फिर से तुम्हारे पापों को इसमरण नहीं करूंगा परमेश्वर मनुष्य नहीं है जो जूट बोले परमेश्वर परमेश्वर है जो बोलता है वो परमेश बिल्कुल आपकी बात से यह तो सपस्ट है कि परमिश्वर वाकई मनुग्रेकारी है, लेकिन एक सवाल अभी भी मेरे जहन में और मैं आपसे पूछना जाता हूँ, कि मान लीजे हमें परमिश्वर के दाया मिल जाती है, वो हम पर तरस खाता है, लेकिन अब सवाल योटता है कि जब उसने हमें माफ कर दिया, अपनी दया से हमको परिपूर कर दिया, तो हमें अब क्या करना चाहिए परमिश्वर के लिए? जान यही एक प्रशन है जो आज हम सभों के लिए बहुत महत्वपूर हैं इस विशे में, जैसे परमिश्वर ने हम पर दया किया है, वो चाहता है कि हम भी दया करें, प्रभुश्व मसी ने दयालू सामरी की एक कहानी बताया, और उसने इस बात को बताया कि एक वैक्ती थ जो कि दयालू सामरी था, और वहाँ पर एक वैक्ती था जो कि परेशानियों से जिसे लूट लिया गया, मार पीट के छोड़ दिया गया, एक लेवी आता है, एक याजक आता है, लेकिन कोई उस पर दया नहीं करता, परंतु एक छोटा सा वैक्ती आता है, जो कि समाज में चोटा था, वह उसके उपर दया करता है, अवशकता हमारे लिए ये है, कि यदि हमने शमा प्राप्त की है, तो हम भी शमा करें, यदि हमने दया प्राप्त की है, तो हम भी दया करें, परमिश्वर हम से यही चाहता है, और यदि हम ऐसा करते हैं, तब हमारी प्रार्थना प शमा नहीं किया है प्रभू, तो तू हमारे भी पापों को शमा मत कर, हम खुद अपने जुबान से, अपने जीब से, अक्सर ये प्रार्थना करते हैं, लेकिन ये भूल जाते हैं, कि यदि हम शमा नहीं कर रहे हैं, तो हमारे भी अपराद वो शमा नहीं करेगा, हम उसके साम तो हम भी दूसरों पर दिया करें, अन्त में मजए एक कहानी स्मरण आती है, एक बेटा था जो कि किसी कारण से जेल में डाल दिया गया था और हम जब उस कहानी में आगे बढ़ते हैं, तो उसका पिता जो था उसके जेल में जाने के कारण से बहुत ज्यादा नराज भी था, उसका बहुत ज्यादा नाम बदनाम हुआ था जिस स्थान में रहता है कहानी लंबी है लेकिन जब वो बेटा जो है वो जेल से छूटने वाला था तो वो अपने पिता को एक पत्र लिखता है और कहता है कि मैं इस तारीक को जेल से छूट रहा हूं और जेल से छूट करके मैं इस तारीक को घर पहुँचने वाला हूँ और वो पिता से कहता है कि जब मैं अपने गाउं पहुँचूंगा मुझे मालूम है मैंने बहुत गलत काम किया है लेकिन पिता मैं आपसे एक निवेदन करता हूँ यदि आपने मेरे पापों को शमा किया है तो गाउं से पहले जब एक पेड जो आता है उस पेड पर आप एक सफेद कपड़ा बांदेना तो मुझे समझ आ जाएगा कि मुझे घर आना है या नहीं आना है लेकिन यदि ऐसा लगता है आपको कि मैंने वो गलत काम किया है और मैं इस योग नहीं हूँ कि आपके घर में आऊं तो आप क्या करना उस पेड के उपर लाल कपड़ा बांदेना वो बेटा बैठा हुआ था ट्रेन चलते चले आ रही थी और ट्रेन आते आते जैसे ही उस गाउं के पास पहुंसती है गाउं के पास पहुंसते पहुंसते वो पेड की तरफ नहीं देखता है और वो दूसरे यातरी से कहता है एक पेड आएगा उस पेड में आप देख के बताना कि क्या उसमें कोई सफेद कपड़ा बंधा है क्या या उसमें लाल कपड़ा बंधा है क्या तो जैसे ही वो गाउं के पास महुचता है तो वो इस बात को बताता है और उसका जो यातरी है वो उसको बोलता है कि आपको चिंता करने की बात नहीं है उस पेड़ के उपर एक नहीं वहाँ पर हज्जारों सफेद कपड़े जो है वो तुम्हारे पिता ने बांध रखा है हमारा जो पिता है वो ऐसा शमा करने वाला है वो हम नहीं चाहता कि वो हमसे दूर रहे ना वो चाहता है कि हम कभी उससे दूर रहे प्रभु चाहता है कि हम उसके पास आए और इस संसार के लिए परमेश्वर ने जो प्रेम का जो पाट पढ़ाया है जो प्रेम का काम उसने स्थापित किया है वो यही है कि प्रभु ईश्यु मसी के द्वारा से आज वो हमको फिर से ग्रहन करना चाहता है और ये है परमेश्वर की दया का स्वरूप जो वो हम पर करता है और चाहता है कि हम भी वही दया दूसरों पर प्रकट करें सुप्री दरशकों अगर आपने इन बातों को सुनाए हम नहीं जानते कि आपकी जिन्देगी की कहानी क्या है लेकिन आपकी कहानी जो भी हो लेकिन अगर आज आप प्रभु की दया को अपने जीवन में सुरान करना चाहते हैं अपने जीवन में उसकी दया को महसूस करना चाहते हैं तो अभी हम आपके लिए प्राठन करने वाले हैं और मैं ब्रदर अनुराक से रिक्वेस्ट करूआ कि वो हम सभी के लिए प्रार्थन करें ताकि हम भी परमेश्वर की दया को अपने जीवन में महसूस कर पाएं आईए प्रार्थन करें हमारे स्वर्गिक पिता हम बिंती करते हैं हमारे सभी दर्शकों के लिए जिन्होंने इस वक्तव्य को इस वचन को अभे सुना है और हमारी बिंती है पिता परमेश्वर जिसने भी प्रभू अपने जीवन में इस वचन को ग्रहन किया है जो टूटे हुए हैं, जुन्हें लगता है कि आज उन्हें कोई ग्रहन नहीं करता, जुन्हें लगता है कि उनके उपर कोई भी मनुष्य दया नहीं कर सकता, प्रभु हम जानते हैं कि आप उन पर दया करना चाहते हैं, हमारी बिंतिये प्रभु इस वचन के द्वारा से इस स प्रभु आप उन्हें स्पर्श करें और अपनी सामर्थ से उन्हें भरें कि प्रभु वो आपकी उस दया को ग्रहन करके प्रभु ईश्यू मसी के द्वारा उस अनंत जीवन के वारिस होने पाएं और प्रभु आप उन्हें अपने अनंत जीवन में ग्रहन करें हमारे करते हैं कि अगर आप प्रभू की दाया, तरस और करोणा की विशय में कुछ जानना चाहते हैं, कुछ बताना चाहते हैं, तो स्क्रीन के नीचे दिये गए नंबर पर आप हमसे संपर कर सकते हैं. अगले कारिक्रम में एक रोचक विशय के साथ आप से हमारी फिर मुलाकात ए मुलाकात होज्दी एृफिश झाले कर सकते हैं कि अगर य चाहते हैं